क्या आपको पता है अर्जुन ने कितनी बार विवाह किया था? दोस्तों आज हम महाभारत के चरित्र अर्जुन के विशय में बात करेंगे. अर्जुन एक महान धनुर्धर था और भगवान श्री कृष्ण का पर्ममित्र था इसलिए भगवान श्री कृष्ण के होते हुए वह अपने जीवन में एक भी युद्ध नहीं हारा था. आपको यह ज्यात नहीं होगा कि उसने बहुत बार विवाह किया था. चलिए जानते हैं अर्जुन के पत्नियों के नाम. एक द्रौपदी अर्जुन का प्रथम विवाह द्रौपदी से हुआ था. प्रौपदी अगनी से उत्पन हुई कन्या थी जिसे द्रौपदने पाला था. इसलिए उसका नाम द्रौपदी पढ़ा था. पांच पती होने के कारण उसे पांचाली भी कहा जाता था और उसका एक नाम प्रिश्ना भी था 2. सुभधरा, सुभधरा भगवान श्री कृष्न की बहन थी उनके बड़े भईया बल्राम उनका विवाह दुर्योधन से हो ऐसा चाहते थे परंतु श्री कृष्न अपनी बहन के मन की बात चानते थे इसलिए उन्होंने अर्जुन और सुभधरा को भाग कर विवाह करने में मदद की थी 3. उलूपी, उलूपी एक नाग कन्या थी 5. पान्वों के 12 वर्ष के वनवास के दोरान उलूपी और अर्जुन की भेट हुई थी देखते ही उन दोनों को प्यार हो गया अर्जुन और उलूपी का विवाह पाता लोक में हुआ था अर्जुन और उलूपी का इरावत नाम का एक पुत्र भी था 4. चित्रांगदा, चित्रांगदा भी अर्जुन की पत्नी थी उनका एक पुत्र भी था जिसका नाम बब्रुवाहन था चित्रांगदा मनिपूर के राजा चित्रवाहन की पुत्री थी महा भारत में ऐसा उलेक है कि चित्रांग्दा का पुत्र बब्रुवाहन अपने पिता अर्जुन से भी ज्यादा पराक्रमी था कैसी लगी आपको हमारी ये वीडियो जरूर बताए और आगे भी ऐसी वीडियो सबसे पहले प्राप्त करने के लिए अभी सब्सक्राइब करें